तीसरी लहर में वैक्सीन लोगों की जान और माल दोनों बचाने में सफल साबित हो रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार दूसरी लहर के दौरान कम टीकाकरण के कारण बड़ी संख्या में संक्रमितों को जान से हाथ धोना पड़ा था। यही नहीं, अस्पताल में भर्ती होने की मजबूरी संक्रमितों के लिए बड़ी मुसीबत साबित हुई थी। लेकिन बहत्तर फ़ीसदी से अधिक वयस्क आबादी के टीकाकरण के कारण तीसरी लहर में बहुत कम संक्रमितों को अस्पताल में भर्ती कराने की ज़रूरत पड़ रही है। साथ ही उनकी मृत्यु दर भी काफ़ी कम है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने दूसरी और तीसरी लहर में संक्रमण के आंकड़े पेश करते हुए कहा कि एक अप्रैल को संक्रमितों की संख्या बहत्तर हज़ार तीन सौ तीस से बढ़कर तीस अप्रैल को तीन लाख छियालीस हज़ार चार सौ बावन तक पहुँच गई। उस दिन सक्रिय मरीजों की संख्या इकतीस लाख सत्तर हज़ार तीन सौ अट्ठाईस थी। इसी के अनुरूप एक दिन में संक्रमण के कारण मरने वालों का साप्ताहिक औसत 319 से बढ़कर 30 अप्रैल को तीन हज़ार उनसठ पहुँच गया। इसकी तुलना तीसरी लहर से करें तो संक्रमितों की संख्या एक जनवरी को बाईस हज़ार सात सौ पिचहत्तर से बढ़कर 20 जनवरी को तीन लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ बत्तीस पहुँच गई। 20 जनवरी को देश के सक्रिय मरीजों की संख्या उन्नीस लाख चौबीस हज़ार इक्यावन थी, लेकिन इस दौरान प्रतिदिन मरने वालों का साप्ताहिक औसत दूसरी लहर की तुलना में काफ़ी कम रहा। एक जनवरी को औसतन दो सौ इक्यासी संक्रमितों की मौत हो रही थी, जबकि 20 जनवरी को 380 संक्रमितों की मौत हुई। मौतों के इस अंतर की मूल वजह टीकाकरण को बताते हुए राजेश भूषण ने कहा कि अप्रैल तक केवल दो फ़ीसद वयस्क आबादी को टीके का डोज दिया गया था, जबकि जनवरी में बहत्तर फ़ीसद आबादी को दोनों डोज दिया जा चुका है। राजेश भूषण के अनुसार 15 से 18 साल के बावन फ़ीसद किशोरों को टीके की एक डोज लग चुकी है। इसके साथ ही health care workers, front line workers और गंभीर बीमारी से ग्रस्त 60 साल से अधिक उम्र के लोगों को सतर्कता डोज लगाने का काम तेज़ी से हो रहा है। उन्होंने बचे हुए लोगों को जल्द से जल्द टीका लेने की अपील की है। राजेश भूषण के अनुसार वैक्सीन न सिर्फ़ संक्रमितों की जान बचाने में सफल हो रहा है, बल्कि इसके कारण उन्हें अस्पताल में भर्ती होने की ज़रूरत भी कम पड़ रही है। दिल्ली में संक्रमण की दर, संक्रमितों की संख्या और अस्पताल में भर्ती संक्रमितों का आंकड़ा पेश करते हुए उन्होंने कहा कि निन्यानवे फ़ीसद संक्रमितों में कपकपी या बिना कपकपी के बुखार, गले में खराश और खांसी के लक्षण देखे जा रहे हैं, जो पाँच दिन में ठीक भी हो जा रही है।